हाँ जी बच्चों, वंदे मातरम, नमस्ते सभी को, जय हिंद। आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग हिंदी में विराम चिन्ह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? हिंदी में विराम चिन्ह पढ़ेंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग हिंदी में कई टॉपिक कर लिए थे, तो हिंदी में आज हम लोग विराम चिन्ह पढ़ेंगे और देखेंगे इनसे कैसे प्रश्न आते हैं। विराम चिन्ह इनसे टेट या सुपर टेट में आपका एक से दो प्रश्न आते ही आते हैं, ठीक है। विराम चिन्ह से सुपर टेट में आपके हर बार जब भी अभी दो पेपर हुए हैं, दोनों बार विराम चिन्ह से एक प्रश्न आया है। तो आप देखेंगे कि विराम चिन्ह बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, लेकिन हमें एक नंबर दिलाता है, तो इसलिए आज हम लोग विराम चिन्ह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? विराम चिन्ह, ठीक है। तो देखेंगे कि विराम चिन्ह कौन कौन होते हैं और किस विराम चिन्ह का क्या चिन्ह होता है और क्या उसका अर्थ होता है। जैसा कि आपको बताया गया विराम चिन्ह, क्या बताया गया? विराम चिन्ह। देखिए विराम चिन्ह से कोई वाक्य होता है उस पे जब भी एक ही वाक्य वही शब्द अगर चिन्ह कहीं और लगा दिया जाए तो बहुत अंतर पड़ जाता है। जैसे कि अभी एक वाक्य लिख के दिखाते हैं हम, यहाँ पे हम लिखें रोको रोको, और ये मैंने इस पर ऐसे चिन्ह लगा दिया रोको, ठीक है। अब आगे लिख दें मत जाने दो, रोको मत जाने दो। अब आपको ऐसा लग रहा है कि इसका क्या अर्थ होता होगा, रोको विराम चिन्ह मतलब हम रुके हैं, मत जाने दो अर्थात उसको नहीं जाने दो। अब इसी चिन्ह को देखो हम अलग जगह लगा के इसका क्या बदलाव हो जाता है, रोको मत, ठीक है, और यहाँ चिन्ह लगा दें और आगे वही शब्द लिख दें जो लिखा था, जाने दो, रोको मत जाने दो, ठीक है। तो देखो इसका मतलब है रोको मत अर्थात उसको रोको ना, जाने दो, जाने दो, ठीक है। जबकि यहाँ था रोको मत जाने दो, तो केवल किससे अंतर बदला हमारा, किससे ये फर्क पड़ा, ये हमारा विराम चिन्ह से फर्क पड़ा। अगर रोको के बाद लगा दिया तो मतलब उसको रोक लो, और रोको मत के बाद लगा दिया अर्थात उसको ना रोको। तो देखा आपने विराम चिन्ह से एक ही शब्दों का आ, कितना अलग अलग अंतर हो जाता है। तो इसी तरह से हम पढ़ेंगे कि विराम चिन्ह क्या होते हैं और इनका क्या मतलब होता है, इनसे कैसे प्रश्न आते हैं। कभी कभी साधारण सा सिंपल यही प्रश्न आता है कि कौन सा विराम चिन्ह का क्या चिन्ह होता, कैसा होता है, उसे कैसे पहचान सकते हैं, ये कौन सा चिन्ह है। तो यहाँ देख पा रहे हैं आप, पहला शब्द यहाँ लिखा है विराम। क्या लिखा है? विराम। पहला शब्द लिखा है विराम। क्या लिखा है? तो इस विराम का मतलब यहाँ होता है कि आराम करना, थोड़ा सा, के ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा नहीं आराम करना यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, थोड़ा सा आराम करना है, या इसको दूसरी भाषा में ठहराव भी कहते हैं, ठहराव, ठीक है, रुकना, थोड़ा सा ठहरना, ठीक है, या फिर या फिर क्या कह सकते हैं इसको, विश्राम कह सकते हैं। विश्राम या विराम एक ही बात होता है, आराम या ठहराव, रुकना, इस तरह का इसका विराम का अर्थ होता है। ठीक है, आगे लिखा यहाँ पे चिन्ह, क्या लिखा है? चिन्ह। चिन्ह का अर्थ होता है, चिन्ह का क्या अर्थ होता है? संकेत, किसी का कोई संकेत दे रहे हो, इस तरह से एक पहचान बता रहे हो, क्या बता रहे हो? पहचान बता रहे हो। ठीक है, एक निशान हो इसका कि इसका ये निशान है कि इस चिन्ह को ये कहते हैं, इस तरह से इनके ये वास्तविक अर्थ हो गए। ठीक है, तो आपने देखा विराम का यहाँ पे क्या अर्थ है? आराम, ठहराव या विश्राम से, जबकि चिन्ह का अर्थ है कोई संकेत या पहचान या फिर अलग अपना किसी भी प्रकार का एक निशान होता है जिसे हम चिन्ह कहते हैं। तो हम देखेंगे कि विराम चिन्ह है वो कितने विराम चिन्ह हैं और कौन से विराम चिन्ह का क्या चिन्ह होता है। ठीक है, तो एक राइटर है, एक हमारे हिंदी में राइटर है कामता प्रसाद, कामता प्रसाद। ठीक है, ऐसा पूछा नहीं जाता कितने विराम चिन्ह हैं, लेकिन मैं इनके अनुसार विराम चिन्ह बता रही हूँ कि कामता प्रसाद के अनुसार जो विराम चिन्ह है उनकी संख्या 20 बताई गई है। ठीक है, कामता प्रसाद के अनुसार विराम चिन्ह की संख्या 20 बताई गई है, तो इसे आप याद रखेंगे। तो लेकिन जनरली ये नहीं है कि हम लोग ये तो संख्या पूछी नहीं जाती है या फिर 20 हो, ऐसा कुछ जरूरी नहीं, इससे ज्यादा भी है, इससे कम भी होते हैं जो मुख्य होते हैं या फिर कुछ गौण होते हैं। इस तरह से आपके विराम चिन्ह होते हैं। तो सबसे पहला विराम चिन्ह हम यहाँ पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? सबसे पहला विराम चिन्ह है अल्प विराम, अल्प विराम। ठीक है, पहला विराम चिन्ह क्या है? अल्प विराम। तो आप देखेंगे कि अल्प विराम का चिन्ह कैसा होता है, इससे मैं यहाँ पे बनाऊंगी, डिनोट करूंगी। इस तरह से कोमा जैसा लगा होता है, उसको अल्प विराम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इस तरह से कोमा को अल्प विराम कहा जाता है। ठीक है, ये मैंने यहाँ चिन्ह बना दिया और इसको अल्प विराम कहा जाता है। ठीक, ऐसा आपको समझ में आ रहा है कि ये चिन्ह है, ये तो मैंने इधर से मतलब इसको कवर कर दिया है, ऐसे बना देती हूँ। क्या है कि ये इसका चिन्ह है और इसको इसमें कर दिया। ठीक, अब सही लग रहा है। तो ये इसका चिन्ह हो गया। तो इसका प्रयोग क्या है या फिर इसका कब प्रयोग करते? तो पहली बात तो यही है कि अल्पविराम का हमें चिन्ह पता होना चाहिए हिंदी में कि इसका किस प्रकार का चिन्ह है, संकेत है, पहचान है या निशान है, इसको कुछ भी कह सकते हैं। आप देखते हैं जैसे कि इसका प्रयोग कब करते हैं, जैसे लिखा हो राम श्याम, राम श्याम, ठीक है, मोहन मोहन, सोहन, सोहन, ठीक है, और, और, और रोहन, रोहन घर, घर जा रहे हैं। आगे दिखाई दे रहा है आपको, घर दिखाई दे रहा है। राम, श्याम, मोहन, सोहन और रोहन घर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपने देखा कि इसकी क्या विशेषता है, कब इसका प्रयोग किया जाता। तो पहला अगर हमें, जैसे हमने कहा राम, तो ऐसा लगा थोड़ा सा यहाँ पे हम रुके, अल्प मतलब थोड़ा, विराम माने विश्राम, थोड़ा सा आराम। तो राम, श्याम, मोहन, सोहन और रोहन घर जा रहे हैं, पहली बात ये इस जगह ऐसी जगह लगाए जाएंगे। दूसरी इसकी ये विशेषता है कि ये जो चिन्ह है अपने आप में, इस चिन्ह का लगातार लगातार सिर्फ लगातार तीन बार प्रयोग किया जा सकता है। तीन बार, क्या लिखेंगे, तीन बार प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है, तीन बार प्रयोग किया जा सकता है। आगे लिख लेंगे, तीन बार प्रयोग किया जा सकता है। आप तीन से कम कर सकते हैं, जैसे अगर आप चाहो राम श्याम केवल लिखते और आगे पूरा अपना वाक्य लिख देते, या फिर तीन लिख के आगे वाक्य लिख देते। इस तरह से आपका अधिक अधिक से अधिक इसका प्रयोग तीन बार किया जा सकता है। अगर हम चाहते कि यहाँ भी ये चिन्ह लगा देते और लिख देते घर जा रहे हैं, तो ऐसा गलत माना जाता है। इसका प्रयोग लगातार एक बार में तीन बार ही प्रयोग किया जा सकता है। इससे कम कितने भी बार करें, एक बार दो बार, लेकिन अधिक से अधिक तीन बार ही किया जा सकता है। अर्थात इसका प्रयोग लगातार चार बार नहीं कर सकते हैं। अर्थात अब आगे अगर दूसरा कोई वाक्य लिखते हैं तब इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो पहली हम जान गए कि अल्प विराम में हमारा क्या होता है कि थोड़ा सा हमें रुकना होता है और यहाँ लगातार इसका प्रयोग तीन बार किया जा सकता है। दूसरा लिखेंगे, दूसरा लिखेंगे अर्ध विराम। क्या लिखेंगे? अर्ध विराम, अर्ध विराम, ठीक है। अर्ध विराम में क्या होता है, इसका चिन्ह किस तरह होता है? अर्ध विराम का, अर्ध विराम का एक ऊपर पॉइंट रखा होता है और नीचे इस तरह से कॉमा लगा होता है। इस चिन्ह को अर्ध विराम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इस चिन्ह को अर्ध विराम कहा जाता है। ये आपका कहाँ प्रयोग होता है? ये किसी उपवाक्य में प्रयोग होता है। कहाँ प्रयोग होता है? किसी उपवाक्य में प्रयोग होता है, ठीक है, याद रखना, ये किसी उपवाक्य में प्रयोग होता है। तो उपवाक्य कैसा, जैसे कि क्या हो सकता है, जैसे मैंने कहा, मैंने कहा, ठीक है, मैंने कहा, अब यहाँ हमने इस चिन्ह का प्रयोग किया और कहा कि कि मैं कल नहीं आऊंगी, कि कल नहीं आऊंगी, ठीक है। थोड़ा सा इसे सही कर लेते हैं। मैंने कहा कि आ, मैंने कहा कि मैं कल नहीं आऊंगी, मैं कल नहीं आऊंगी, ठीक है। इस तरह से कोई भी वाक्य हो सकते हैं। तो यहाँ आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें एक छोटा वाक्य होगा और एक इसका पूर्ण वाक्य होगा, अर्थात एक उपवाक्य होगा, तब इसके बारे में इसका चिन्ह प्रयोग किया जाता है। कहते सीता ने कहा कि वह कल कहीं जा रही है, इस तरह से कोई वाक्य हो तो आपके क्या हो जाएंगे, यहाँ पे अर्ध विराम का चिन्ह लग जाएगा, ठीक। तो आपने देखा कि अल्प विराम का मतलब थोड़ा रुकना, इस तरह से चिन्ह होता है, इसका प्रयोग यहाँ किया जाता है। अर्ध विराम का मतलब किसी उपवाक्य में इसका प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि कल मैं नहीं आऊंगी, इस तरह के वाक्य में आपका अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है। आगे लिखेंगे, अगला तीसरा आपका विराम चिन्ह है उपविराम। क्या है? उप विराम, ठीक है, उप विराम चिन्ह का नाम क्या है? उप विराम। और इसका चिन्ह किस तरह होता है? इसका चिन्ह आपका इस तरह होता है, ठीक है, इसका चिन्ह इस तरह होता है, दो बिंदु, दो बिंदी जैसी आपको रखी दिखाई देंगी, ठीक है। इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है और किस तरह किया जाता है, तो देखेंगे कि इसका प्रयोग किसी, जैसे इसका प्रयोग उपवाक्य में किया जाता था, इसका लगातार तीन बार सिर्फ किया जाता है, ठीक है, एक एक कोई कोई इसकी विशेषताएं होती हैं। इसी तरह इसका उपविराम का होता है, किसी शीर्षक में प्रयोग किया जाता है। किसमें प्रयोग किया जाता? शीर्षक में प्रयोग किया जाता है। जैसे कोई एक शीर्षक लिखा हो, जैसे कि आपने पहले लिखे जाते थे कि पहले कोई एक निबंध के शीर्षक होते थे, जैसे कि हमने लिख दिया यहाँ पे दहेज, दहेज, और इस तरह से ये चिन्ह लगा के यहाँ लिख दिया कि एक बुराई है, दहेज, इसका ये बिंदु लगा दिया और लिख दिया कि एक अभिशाप है। दहेज एक क्या है? दहेज समाज का अभिशाप है, सभी को पता है। तो इस तरह से ये शीर्षक होता था और फिर इसके आगे आपका निबंध लिखा जाता था। तो यही होता है कि ये जो उपविराम है इसका चिन्ह इस तरह के कोई शीर्षक के जैसे होते थे तो उसमें इनका प्रयोग किया जाता था। जैसे कि एक आपने देखा हो, एक मूवी आती है, एक ये क्या लिखी होती है, गदर, ठीक है, और उसके आगे इस तरह से ये चिन्ह लगा होता है, फिर लिख देते हैं एक, क्या लिख देते हैं, एक प्रेम कथा, ठीक है, प्रेम कथा। इस तरह से जो प्रयोग होता है वो आपके किस, इसके चिन्ह को क्या कहा जाता है? उपविराम कहा जाता है, ठीक। तो इस तरह से जैसे एक उदाहरण इसका और याद आ रहा लिख दे रहे, जैसे कि कालिदास, कालिदास और आपका विराम चिन्ह एक कवि। कालिदास क्या है? एक कवि, ये शीर्षक हो गया। अब इनके बारे में आप एक निबंध के रूप में कुछ भी लिख सकते हैं। तो आपने देखा कि उपविराम का चिन्ह कहाँ और कैसे किया जाता है, ठीक है। यहाँ आपने तीन विराम चिन्ह पढ़ लिए, पहला अल्प विराम, दूसरा अर्ध विराम और तीसरा उप विराम, ठीक है। अगला चौथा पढ़ेंगे, चौथा है आपका पूर्ण विराम। चौथा क्या है? पूर्ण विराम। ऐसा तो सभी को पता ही होगा कि ये पूर्ण विराम कैसा होता है और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो आपको पता होता सिर्फ ऐसा एक खड़ी पाई की तरह, अगर ऐसा पूछ लिया जाता कि कभी-कभी ये जो पूर्ण विराम का साइन है, चिन्ह है, ये किसकी तरह होता है, तो ये खड़ी पाई की तरह होता है। यहाँ लिख दे रही हूँ, ये खड़ी खड़ी पाई की तरह होता है, ठीक है, खड़ी पाई की तरह होता है, ठीक है। आगे देखेंगे कि इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, ऐसा तो सभी को पता होता है क्या कि जब वाक्य वाक्य पूरा समाप्त होने पर, ठीक है, वाक्य पूरा समाप्त हो जाए तो इसका प्रयोग किया जाता है। वाक्य पूरा समाप्त होने पर इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? वाक्य पूरा समाप्त होने पर। विशेषता है इसकी, खड़ी पाई जैसा है। जैसे कि लिख दें, एक वाक्य लिख दें, जैसे कि वह विद्यालय जाता है, वह विद्यालय जाता है, ये वाक्य था आपका। और इस वाक्य के अंत में इस तरह से जो चिन्ह लगाए जाते हैं वो सभी चिन्ह पूर्ण विराम के चिन्ह होते हैं, ठीक है, पूर्ण विराम चिन्ह कहा जाता है। तो आपने देखे कि चार चिन्ह आपने यहाँ देख लिए, कितने देख लिए? चार चिन्ह देख लिए। पहला अल्प विराम, दूसरा अर्ध विराम और तीसरा आपका उपविराम, चौथा पूर्ण विराम, ठीक है। तो इसका प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है या फिर किस तरह के वाक्यों में किया जाता है, ऐसा मैंने आपको बता दिया है। आप स्क्रीनशॉट ले लिया करें और इसके आगे हम अभी बताते हैं, ठीक है।
तो आपने देखा कि अल्प विराम, अर्ध विराम, उपविराम, पूर्ण विराम सभी विराम जैसे हैं, तो आपको इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अल्प विराम का मतलब थोड़ा रुकना, अर्ध विराम का मतलब किसी उपवाक्य में प्रयोग करना और उपविराम का मतलब कोई शीर्षक में प्रयोग किया हुआ चिन्ह, पूर्ण विराम का मतलब वाक्य का समाप्त होने पर जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है उसे पूर्ण विराम कहा जाता है। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। ये चार मेरे हम लोगों के चार विराम चिन्ह हो चुके हैं। यहाँ पे कितने विराम चिन्ह हो चुके हैं? चार। ठीक है, हम लोगों ने चार विराम चिन्ह पढ़ लिए। आगे देखते हैं पांचवा विराम चिन्ह कौन होता है या क्या हो सकता है। पांचवा विराम चिन्ह है, पांचवा है योजक चिन्ह। योजक चिन्ह ये अभी 2019 के सुपरTET में आया था कि इसका चिन्ह किस प्रकार का होता है। ठीक है, तो आपने देखा कितना सरल है योजक चिन्ह, ये पूछा गया था, तो आपसे भी कोई इनमें से पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको ये सभी याद रखने हैं। तो योजक चिन्ह किस प्रकार का होता है? इस तरह से आपका योजक चिन्ह होता है। ठीक है, एक छोटी सी लाइन होती है पड़ी हुई, बहुत ज्यादा बड़ी नहीं होती है योजक चिन्ह में। तो योजक चिन्ह जो होता है, पहले तो इसका ऐसा चिन्ह होता है, यही पूछा गया था, लेकिन हम ये भी जान लेंगे कि इसका प्रयोग कब और किस तरह के वाक्यों में किया जाता है। इसका प्रयोग और के स्थान पर किया जाता है। किसके स्थान पर? और के स्थान पर। जैसे आपने देखा हो, उदाहरण पे बता रही हूँ, जैसे माता पिता लिखा होता है, तो आपने देखा माता पिता के बीच में आपका इस तरह से चिन्ह लगाया जाता है। अच्छा बुरा, दिन रात, बहुत सारी जगह ये चिन्ह लगाया जाता है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि आप इसको व्याख्या में माता और पिता लिखते हैं। क्या लिखते हैं? माता और पिता। तो आपने देखा इसका प्रयोग किसके लिए कर रहे हैं? और के लिए कर रहे हैं। ठीक है, और के लिए कर रहे हैं। इसी को कभी-कभी हाइफन चिन्ह के नाम से जानते हैं। हाइफन चिन्ह क्या कहते हैं? हाइफन चिन्ह। तो आपको पता होना चाहिए कि हाइफन चिन्ह को किस नाम से जानते हैं या फिर हाइफन चिन्ह किसको कहते हैं। तो योजक चिन्ह को ही हाइफन चिन्ह कहते हैं। ये कैसा होता है? आपकी बड़ी छोटी सी लाइन के जैसा होता है। इसका प्रयोग और की जगह किया जाता है। जैसे कि माता पिता, अभी मैंने चिन्ह का प्रयोग किया है और इसका व्याख्या हो सकता है माता और पिता। ठीक, तो आपने देखा योजक चिन्ह कितना सरल है। ऐसा ही आपसे 2019 में सुपरTET में पूछा गया था। तो अगला अगला हमारा छठवां योजक चिन्ह होगा, छठवां होगा उद्धरण चिन्ह। उद्धरण उद्धरण चिन्ह, ठीक है, उद्धरण चिन्ह। इसी को कभी-कभी दूसरी भाषा में अवतरण चिन्ह भी कह देते हैं। जैसे इसे हाइफन योजक को क्या कहते थे, हाइफन, ठीक है, इसीलिए उद्धरण को दूसरी भाषा में अवतरण चिन्ह भी कहते हैं, ठीक है, अवतरण चिन्ह भी कहते हैं। यहाँ आप देखेंगे कि जो उद्धरण या अवतरण है ये कैसा होता है, और इसको एक, इसकी भी एक विशेषता ये होती है कि ये दो प्रकार का होता है। तो आप इसमें पहला ये होता है इसका एक हरा उद्धरण, एक हरा उद्धरण या एक हरा अवतरण, ठीक है, और दूसरा होता है दोहरा, दूसरा होता है दोहरा। तो इन दोनों की हम विशेषता जान लेंगे क्या होती है और इसका चिन्ह जान लेंगे। एक हरा इस तरह होता है कि एक इस तरह, और जब आपका वाक्य खत्म हो जाता है तो एक इस तरह लगा दिया जाता है, ये एक हरा में आता है, ठीक है। ये किस में आता है, ये आपका एक हरा में आता है। जबकि दोहरा में क्या आता है आपको पता है, यही इसको डबल कर देते हैं तो ये दोहरा हो जाता है, ठीक है, दोहरा हो जाता है। तो आपने देखा अवतरण कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, एक हरा और दोहरा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो एक हरा है वो कहाँ प्रयोग होता है और जो दोहरा है वो कहाँ प्रयोग होता है, ठीक है। तो जो इकहरा है इसकी विशेषता पहले जानेंगे। ये कोई अपने कथन के लिए प्रयोग किया जाता है। किसके लिए? अपने कथन के लिए, ठीक है। हमने जो कहा, हमने अपने बारे में जो कहा, तो हम सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाएंगे। इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं? इन्वर्टेड कॉमा। और इसमें या फिर कोई अज्ञात कथन हो कि हमें पता नहीं है कि ये किसने कहा है, अज्ञात कथन के लिए, किसके लिए? अज्ञात कथन के लिए, ठीक है। अभी एग्जाम्पल उदाहरण यहाँ बताएंगे, यहाँ सिर्फ आपको मैं इसका जो अंतर है वो बता रही, इसकी पहचान बता रही हूँ। जब अपना कोई कथन हो, अपने लिए कुछ कहें तो एक हरे इन्वर्टेड कॉमा में एक हरे अवतरण का प्रयोग करेंगे, अज्ञात कथन के लिए एक हरे अवतरण का प्रयोग करेंगे। दोहरे क्या होता है, कोई भी, पहली बात, कोई किसी का ज्ञात कथन हो कि हमें ये पता है कि ये कथन किसने कहा, तो फिर हम उसमें क्या कर सकते हैं कि दोहरा अवतरण चिन्ह लगाते हैं ज्ञात कथन के लिए। या किसी का कोई उपनाम लिखा हो, उपनाम लिखा जा रहा हो, तो भी हम दोहरा अवतरण का प्रयोग करते हैं। जैसे कि हमने कहा, पहला एक वाक्य लिख दें, सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते, ठीक। ऐसा किसी एक पर्सनल व्यक्ति की कहावत नहीं है, ठीक है, ऐसा कहा गया है, तो इसलिए सिर्फ इसमें कैसा लगाते हैं, सिंगल लगाते हैं, इकहरा अवतरण का प्रयोग करते हैं, ठीक है, सत्यमेव जयते आदि इस तरह से। जैसे अ-, अ-, अगला लिखा हो, परिश्रम सफलता की कुंजी है, परिश्रम सफलता की, परिश्रम सफलता की कुंजी है। तो आपको पता है कि ये वाक्य, ये कहावत है, लेकिन ऐसी कहावत किसने कही है ऐसा कुछ आपको पता नहीं है, इसलिए ये इकहरा अवतरण का प्रयोग करा जाएगा, किया जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं दोहरा के लिए, जैसे कि दोहरा में आपका लिखा हो आराम हराम है, आराम हराम है, ठीक है, आराम हराम है, सभी को पता है ये किसने कहा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। इसलिए, अ, क्या होता है यहाँ पे इस तरह डबल लगा दे देते हैं और आगे इनका नाम लिख देते हैं कि ये पंडित जवाहरलाल नेहरू का कथन है, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू का कथन है। या फिर आपको दूसरा कथन कोई भी हो सकता है, जैसे दिल्ली चलो, क्या हो सकता, दिल्ली चलो, ठीक है, दिल्ली चलो, सबको पता है किसने कहा, सबको पता है कि ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा है, ठीक है। तो इस तरह से जब आपको पता होता है, एक फेमस युक्ति होती है, फेमस कहावत होती है, फेमस कथन होता है, प्रसिद्ध कथन के बारे में जब कोई बताया जाता है तो आपका दोहरा अवतरण का प्रयोग किया जाता है। एक मैंने आपको बताया उपनाम के लिए, जैसे कि कोई एक नाम हो, जैसे हम लोग हिंदी में कभी पढ़ते हैं सूर्यकांत, सूर्यकांत त्रिपाठी, त्रिपाठी, और इनका जो उपनाम होता है वो क्या होता है, निराला, ठीक है, निराला उपनाम से ये जाने जाते हैं। तो इस निराला उपनाम में आप क्या करेंगे, डबल मतलब दोहरा अवतरण का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है, चिन्ह का प्रयोग करेंगे। तो इस तरह से आपका उद्धरण या अवतरण चिन्ह दो प्रकार का होता है। इकहरा को सिंगल इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं, दोहरा को डबल इन्वर्टेड कॉमा कहते हैं। इकहरा अपने कथन या अज्ञात कथन के लिए प्रयोग किया जाता है, जबकि दोहरा ज्ञात कथन और किसी उपनाम के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसा कि मैंने बता दिया, ये अज्ञात कथन है और ये आपके ज्ञात कथन है, ये उपनाम है। इस तरह से आपका उद्धरण या अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगला देखेंगे, अगला हमारा सातवां चिन्ह होगा, सातवां चिन्ह होगा क्या होगा, काग पद चिन्ह, ठीक है, या हंस पद चिन्ह, इसके कई नाम हैं, हंस पद चिन्ह या फिर त्रुटि पद चिन्ह, त्रुटि पद चिन्ह, त्रुटि पद चिन्ह, ठीक है, या इसको एक नाम से और जानते हैं विस्मरण चिन्ह, विस्मरण चिन्ह। अब देखिए किसी भी नाम से आ जाए ये आपका क्या होगा, ये एक ही चिन्ह होगा और इतने नामों से जाना जाता होगा। जैसे कि कागपद कौवे के पैर जैसा होगा, हंसपद हंस का भी वैसा ही पैर होता है हल्का फुल्का, तो हंस के पैर जैसा होगा। त्रुटि पद मतलब हमसे कोई गलती हो गई, हम किसी चीज में गलती कर चुके हैं तो उसके लिए ये चिन्ह प्रयोग किया जाएगा। या फिर कोई चीज हम भूल गए हैं, गलती से भूल गए हैं, तो तब हम इसलिए ऐसे चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो ये क्या होता, इस तरह से ऐसे चिन्ह का प्रयोग, मतलब इस तरह से ऐसे चिन्ह बना दिया जाता है। क्या बना दिया जाता है, इस तरह से ये चिन्ह बना दिया जाता है। और इस चिन्ह को हिंदी में लैम्डे की आकृति का चिन्ह कहते हैं, लैम्डे की आकृति का चिन्ह। कभी कभी ऐसे पूछ लिया जाता कि लैम्डे की आकृति जैसा जो चिन्ह होता है वो कैस, किसका होता है, तो इनमें से कोई शब्द हो, कागपद, हंसपद, त्रुटि पद, विस्मरण चिन्ह को लैम्डे की आकृति का चिन्ह कहते हैं। ठीक, किस तरह का होता है, ऐसे आपका एक लाइन और इधर से इस तरह से बनाया जाता है। तो ये ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी इसका एक वाक्य द्वारा देखते हैं, जैसे कि आपका लिखा हो कि राम, वाक्य लिखा हो राम, और आप एक वाक्य यहाँ भूल गए, आप लिखना चाह रहे थे राम दशरथ के पुत्र थे, ठीक है, राम दशरथ के पुत्र थे, लेकिन आपने दशरथ भूल छोड़ दिया, भूल गए, तो आपने लिख दिया के पुत्र थे। क्या लिख दिया, पुत्र थे, ऐसा लिख दिया। फिर आपने देखा कि हमारे में कहीं यहाँ स्पेस नहीं है और हमें यहाँ दशरथ लिखना था, ठीक है, तो इसीलिए क्या कौवे जैसा हंस जैसा भूल गए, इस तरह से आपको गलती हो गई, तो आपने क्या किया कि इस तरह से यहाँ पे इसको चिन्ह लगा दिया। आपने क्या किया, यहाँ पे आपने ऐसे चिन्ह लगा दिया और इधर आपने लिख दिया दशरथ। क्या लिख दिया, दशरथ। अब आपको ये ये चिन्ह ये बता रहा है कि जो ये चिन्ह है अर्थात जो दशरथ है वो यहाँ पे आप पढ़ेंगे। इस चिन्ह जहां लगा है के और राम के बीच में आपका क्या शब्द आएगा, दशरथ शब्द आ जाएगा। ठीक, तो राम दशरथ के पुत्र थे। तो आपने क्या किया, आप भूल गए थे, आपसे गलती हो गई थी, और ये पैर जैसा किसी कौए के पैर जैसा लग रहा है, हंस के पैर जैसा लग रहा है, इसलिए इसको कागपद या हंसपद या त्रुटिपद या विस्मरण पद, विस्मरण चिन्ह कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ तक आपने देखा कि आपने अभी सात विराम चिन्ह पढ़ लिए और सात विराम चिन्ह में आपको इससे पहले मैंने चार बताए थे, पांचवा योजक और उद्धरण और काकपद, हंसपद, त्रुटिपद, विस्मरण चिन्ह या लैम्डे की आकृति का चिन्ह एक ही होता है। तो इस तरह आप देखेंगे और आगे अभी बता रहे हैं, आप चाहें स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आपने कितने सात चिन्ह पढ़ लिए, ठीक है, सात चिन्ह पढ़ लिए, ठीक है। आठवां चिन्ह देखेंगे हम लोग। आठवां चिन्ह है लोप चिन्ह। क्या चिन्ह है? लोप चिन्ह, ठीक है, लोप चिन्ह। आठवां चिन्ह क्या है? लोप चिन्ह। तो ये चिन्ह कैसा होता है? ये ऐसा होता कि आपने किसी वाक्य में आपने कोई शब्द है उनको छुपाना चाहा। लोप का मतलब क्या होता? गायब होना, छुपना। तो जो आप दिखाना नहीं चाह रहे हैं उसको वहां चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित कर रहे हैं कि यहाँ अभी हमारा कुछ शब्द लिखा है, लेकिन क्या है कि यहाँ पे हमने उसको बाहरी रूप में नहीं दिखाया है, इसलिए इसे क्या कर देते हैं? लोप चिन्ह कह देते हैं। किसी शब्दों का छिपा लेना, किसी शब्दों का, एक मिनट यहाँ पे लिखेंगे किन्हीं शब्दों का, मतलब कि कोई शब्द है, कुछ शब्दों का छिपा लेना, सभी शब्द नहीं यहाँ छिपे होते हैं, कुछ शब्दों का, शब्दों को छिपा लेना, ठीक है, तो उसको कहते हैं लोप चिन्ह। छिपा लेना उसको क्या कहते हैं? लोप चिन्ह। जैसे कि एक वाक्य द्वारा बताऊं, जैसे कहा कि मैं मैं विद्यालय जाती हूँ, विद्यालय जा, मैं विद्यालय जाता हूँ लिख दूं, जाता हूँ, ठीक है, किसी के बारे में, अपने बारे में बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पे मैं विद्यालय जाता हूँ, लेकिन यहाँ लेकिन करके हम बता रहे कि हम लेकिन करके कुछ आगे कहना चाह रहे हैं, लेकिन करके कुछ आगे कहना चाह रहे हैं, लेकिन वो बात हम किसी और से मतलब और को दिखाना नहीं चाहते हैं। फिर क्या होता है कि हम उसको इस तरह से डिनोट कर देते हैं एक चिन्ह के द्वारा और आगे विराम लगा देते कि यहाँ हमने कुछ आपसे मतलब संकेत टाइप में कहा है। तो इस तरह से जैसे कि हम बताना तो चाह रहे हैं लेकिन उसको बता नहीं रहे हैं, छिपा रहे हैं, तो आगे है कुछ लेकिन उसको आपको दिखा नहीं रहे हैं। ऐसे प्रयोग किए जाने वाले चिन्ह को लोप चिन्ह कहा जाता है। ठीक है, लोप, लोप का मतलब गायब होना, लोप होना, दिखाई ना देना। तो यही यहाँ अपना लिखा तो है लेकिन वो कह रहे हैं यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, इस प्रकार के चिन्ह को लोप चिन्ह कहा जाता है। आगे देखेंगे अगला चिन्ह होगा, नौवां चिन्ह होगा लाघव चिन्ह। क्या होगा? लाघव चिन्ह। ठीक है, लाघव चिन्ह। तो देखो हम लोग कितने जल्दी जल्दी से ये चिन्ह पढ़ रहे हैं और इन्हीं चिन्हों से हमें एक नंबर प्राप्त हो जाता है। लाघव चिन्ह, लाघव चिन्ह किस प्रकार का होता है? जो लाघव चिन्ह होता है वो आपको इस तरह से लगा दिखाई देता है। ठीक है, लाघव चिन्ह आपका जो मैंने यहाँ बनाया है इसी तरह से बनाया जाता है। इसमें क्या होता है कि ये चिन्ह आपका क्या कराता है, कराता तो शब्दों को संक्षिप्त है, लेकिन जब भी वो पढ़ते हैं, पढ़े जाते हैं तो वो पूरे पढ़े जाते हैं। जैसे कि प्रोफेसर होता है, आपको पता है कि इस तरह से प्रोफेसर लिखा जाता है अधिकांशता, तो आपने देखा प्रो लिख के बिंदी रख दी, लेकिन जब भी इसको कोई पढ़ेगा तो प्रो नहीं पढ़ेगा, क्या पढ़ेगा? प्रोफेसर, पूरी तरह से प्रोफेसर पढ़ा जाता है। जैसे कि दूसरा डॉक्टर आप देखते हैं तो डॉक्टर में क्या करते हैं, ऐसे लिख देते तो डॉ तो पढ़ा नहीं जाता है इसको। ठीक है, तो इसको पढ़ेंगे क्या, पूरा डॉक्टर पढ़ेंगे। इसी तरह इसको क्या पढ़ेंगे, प्रोफेसर पढ़ेंगे। ठीक है, जैसे आपने देखा शॉर्ट में, शॉर्ट में क्या लिखा होता, बी और ए इस तरह से लिखा होता है। तो बी का मतलब बैचलर और ए का मतलब आर्ट, बैचलर ऑफ आर्ट। तो शॉर्ट में लिखने के लिए इसको प्रयोग करते हैं। एक, एक और लिख दे रहे हैं, जैसे कि आपको एक पुराना शब्द है, ऐसे करके भा बना देते, इसका मतलब होता भारतीय, और डा बना देते, ये रख देते, इसका मतलब डाक और सेवा। ठीक, ठीक है, भारतीय डाक सेवा। तो आपने देखा कि यहाँ पे हमें संक्षिप्त शब्द दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इस चिन्ह के माध्यम से, ये लाघव चिन्ह के माध्यम से इसका मतलब ये है कि इसको जब भी हम पढ़ेंगे तो पूरा विस्तार से पढ़ेंगे, लेकिन लिखेंगे कैसे? संक्षिप्त में। ये चिन्ह क्या कर देता है? संक्षिप्त कर देता है। तो इसको क्या पढ़ेंगे? भारतीय डाक सेवा, या फिर उत्तर प्रदेश पुलिस, ऊ बना के, पू बना के, प्रा बना के बिंदी रख देते हैं। तो जब भी ऐसे कुछ संक्षिप्त शब्दों में प्रयोग होने वाले जो चिन्ह होते हैं उनको लाघव चिन्ह कहा जाता है। ठीक है, लाघव का मतलब लांघ जाना, लेकिन सिर्फ लिखने के लिए। जब आप उनको उच्चारित करेंगे, बोलेंगे, तो आप उनको पूरी तरह से विस्तृत रूप से बोलेंगे। ठीक है, तो नौवां चिन्ह हम लोगों का था ये लाघव चिन्ह। अगला देखेंगे दसवां चिन्ह हमारा हो सकता है विवरण चिन्ह। क्या होगा? विवरण चिन्ह। ठीक है, विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह में बहुत सरल चिन्ह है ये। ये देखो जैसे मैंने यहाँ ये विवरण बना रहे इस तरह सभी में, उसी तरह से इसका चिन्ह होता है, इस तरह से विवरण चिन्ह। ठीक, विवरण चिन्ह किसी ये किस कब कब प्रयोग किया जाता? जैसे हम किसी का पता बता रहे होते हैं तब ऐसे विवरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। किसी का क्या बता रहे होते हैं? किसी का शीर्षक बता रहे होते हैं, शीर्षक, ठीक है, या फिर कोई प्रस्तावना लिख रहे होते हैं, प्रस्तावना लिख रहे होते हैं निबंध में, ठीक है, तब इस तरह प्रयोग करते। या हम कोई भी हेडिंग लिखते जैसे उपसंहार आदि, जो भी हेडिंग होती हैं मुख्यतः उनमें हम इस तरह से प्रयोग करते हैं। तो इस तरह के चिन्ह को हमारा विवरण चिन्ह कहा जाता है। और इसका मतलब होता है कि इसके आगे हम कुछ एक्सप्लेन कर रहे हैं, मतलब इसकी व्याख्या दे रहे हैं, इसका विवरण कर रहे हैं, वो आपको आगे मिलेगा। जो मेन हेडिंग होती है, मुख्य आपके शब्द होते हैं हेडिंग वाले, उसके आगे हम इस विवरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो जैसे पता लिख रहे हो, कहीं कोई शीर्षक बताया जा रहा हो, कोई प्रस्तावना बताई जा रही हो, कोई उपसंहार बताया जा रहा हो, कोई निष्कर्ष बताया जा रहा हो, इन सभी के प्रयोग में क्या करते हैं, विवरण चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अगला देखेंगे ग्यारहवां, ग्यारहवां है निर्देशन चिन्ह। निर्देशन चिन्ह, निर्देशन चिन्ह, ठीक है, निर्देशन चिन्ह। तो ये निर्देशन चिन्ह क्या है? जबकि विवरण और निर्देशन में बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। निर्देशन ये होता है कि आपने देखा होगा कभी कंप्यूटर टाइप में इस तरह से ऐसे आके फिर ऐसे इस तरह से इस तरह से आपका एक चिन्ह जैसा आपको दिखाई देता है और इधर पे ऐसे आपकी चूड़ी जैसी पिनी रहती है। इस तरह से ये कोई महिला का हाथ लगता है, ठीक है। इस तरह से इसके नाखून हो जाते हैं यहाँ पे। मेरी आर्ट बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन आपको बनाने का एक हिंट्स है आपका कि इस तरह से ऐसे हम लोग बताते हैं कि ऐसा कुछ आगे आपको निर्देशन दिए गए, आगे के आपको जानकारी दी गई, उसके पहले ये निर्देशन चिन्ह, इस तरह का चिन्ह आपका लगाया जाता है, ठीक है। कोई जानकारी देने के लिए, कोई निर्देश देने के लिए इस तरह से इस जो हम यहाँ बना के दिखा रहे हैं, यही आप इसको यहाँ बना लेंगे। मेरी आर्ट ज़्यादा अच्छी नहीं है इसलिए मैंने ऐसा बना पाया, ठीक है। लेकिन आप कैसे बनाएंगे, आप इस तरह से ऐसे बना लेंगे। ऐसे वाला चिन्ह होता है वो निर्देशन चिन्ह कहा जाता है, किसी चीज का निर्देश देने के लिए, जानकारी देने के लिए, ठीक है। आगे देखेंगे अगला बारहवां चिन्ह क्या होगा। बारहवां चिन्ह होगा आवृत्ति चिन्ह। आवृत्ति चिन्ह, ठीक है, आवृत्ति चिन्ह। आवृत्ति चिन्ह का मतलब होता है आवृत्ति चिन्ह, क्या चिन्ह है? आवृत्ति चिन्ह। इसका मतलब होता है कि आवृत्ति का मतलब कोई चीज की पुनरावृत्ति हो रही है, किसी चीज को हम दोहरा रहे हैं, तो इसमें क्या होता है कि इस तरह से आपके इस तरह से चिन्ह लगा दिए जाते हैं, ठीक है। चिन्ह कैसे लगा दिए जाते हैं? इस तरह से चिन्ह लगा दिए जाते हैं। तो कैसे ये होता है, जैसे कि आवृत्ति का मतलब किसी चीज की हम बार बार आवृत्ति कर रहे हैं तो हम बार बार वो शब्द नहीं लिखेंगे, इसका ऐसा चिन्ह लगा देंगे और यहाँ ये हो जाएगा कि यही हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है। जैसे हमें ऊपर लिखना है, ऊपर हमें क्या लिखना, हमने लिखा डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। और अब हमें फिर से यही लिखना है अगली लाइन में। यहाँ तो हमने यहाँ ये लिख दिया डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, लेकिन हमें फिर से अगली लाइन में डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी लिखना है। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जो हजारी लिखा है, प्रसाद लिखा है, उसके नीचे इस तरह से चिन्ह लगा देते हैं। इसका ये मतलब होता है कि यही जो ऊपर लिखा है वही आपका नीचे लिखा है, ठीक है। तो आवृत्ति हो रही है, इससे क्या होता है, जो बार बार आवृत्ति होती है तो हमें ये बार बार लिखने से बच जाते हैं। इस तरह का चिन्ह लगाने से हमें पता चल जाता है कि यही हमारा नीचे लिखा हुआ है। तो आज हमने आपको बारह विराम चिन्ह पढ़ाए और अगले वीडियो में आगे पढ़ाएंगे। तो आशा करती हूँ कि आपको कम समय में बहुत अच्छे चीज़ें मिल रही हैं, तो आप ज़रूर देखिए और देखते रहिए, सभी को सेंड करते रहिए, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।